नमस्कार दोस्तों, आज की कहानी का शिर्षक है भगवान शंकर और आलसी ब्रामन एक गाउ में एक ब्रामन ने पत्नी और बच्चों के साथ रहता था उसकी जिन्दगी में बेहत खुशाली थी, उसके पास भगवान का दिया हुआ सब कुश था सुन्दर, सुशिल पत्नी, होशियार बच्चे, खेत, जमीन, पैसे, सब कुश था उसकी जमीन भी बेहत उपजाओ थी, जिसमें वो जो चाहे वो फसल उगा सकता था लेकिन एक समस्या थी, कि वो खुद बहुत ही ज़्यादा आलसी था कभी काम नहीं करता था, उसकी पत्नी उसे समझा समझा कर थक गई थी, कि अपना काम खुद करो, खेत पर जा कर देखो, लेकिन वो कभी काम नहीं करता था वो कहता, मैं कभी काम नहीं करूंगा उसकी पतनी उसके आलस्य से बेहत परेशान रहती थी लेकिन वो चाह कर भी कुछ नहीं कर पाती थी एक दिन एक सादू ब्रामन के घर आया और ब्रामन ने उसका खुब आदर सतकार किया खुश होकर सम्मान पूर्वक उसकी सेवा की साधू ब्राह्मन की सेवा से बेहत प्रसन हुआ और खुश होकर साधू ने कहा कि मैं तुम्हारे सम्मान और आदर से बेहत खुश हूँ तुम कोई वर्दान मांगो ब्राह्मन को तुम मांगी मुराद मिल गई और उसने कहा बाबा ऐसा कोई वर्दान दो कि मुझे खुद कभी कोई काम करना ही न पड़े आप मुझे कोई ऐसा आदमी दे दो जो मेरे सारे काम कर दिया करे बाबा ने कहा ठीक है ऐसा ही होगा लेकिन ध्यान रहे तुम्हारे पास इतना काम होना चाहिए कि तुम उसे हमेशा व्यस्त रख सको यह कहकर बाबा चले गए और एक बड़ा सा राक्षस नुमा जिन्न प्रकट हुआ वो कहने लगा मालिक मुझे कोई काम दो मुझे काम चाहिए ब्रामण उसे देखकर पहले तो थोड़ा डर गया और सोचने लगा तभी जिन्न बोला जल्दी काम दो वर्नमे तुम्हें खा जाओंगा ब्रामण ने कहा जाओ और जाकर खेद में पानी डालो यह सुनकर जिन्न तुरंत गयब हो गया और ब्रामण ने राहत की सास ली और अपनी पत्नी से पानी मांगर पीने लगा लेकिन जिन्न कुछी देर में वापस आ गया और बोला सारा काम हो गया है अब और काम दो ब्रहमन घबरा गया और बोला कि अब तुम आराम करो बाकी काम कल करना जिन बोला नहीं मुझे काम चाहिए वरना मैं तुम्हें खा जाओंगा ब्रहमन सोचने लगा और बोला तो जाकर खेज जोत लो इसमें तुम्हें पूरी रात लग जाएगी जिन गायब हो गया मुझे कोई काम नहीं करना पड़ेगा अब तो जिन्दगी बर का आराम हो गया है ब्राह्मन की पत्नी सोचने लगी कि कितना गलत सोच रहे हैं उसके पती इसी बीच वो जिन्न वापस आ गया और बोला काम दो मेरा काम खतम हो गया है जल्दी दो वरना में जखा जाऊंगा ब्राह्मन सोचने लगा कि अब तो उसके पास कोई काम नहीं बचा अब क्या होगा इसी बीच ब्राह्मन की पत्नी बोली सुनिये मैं ऐसे कोई काम दे सकती हूँ क्या ब्राह्मन ने कहा दे तो सकती हो लेकिन तुम क्या काम दोगी ब्राह्मन की पत्नी ने कहा आप चिंता मत करो वो मैं देख लूँगी वो जिन्न से मुखातिब होकर बोली तुम बाहर जाकर हमारे कुट्टे मोती की पूछ सीधी कर दो ध्यान रहे पूछ पूरी तरह सीधी हो जानी चाहिए जिन्न चला गया उसके जाते ही ब्राह्मन की पत्नी ने कहा देखा आपने की आलस कितना खतरनाक हो सकता है पहले आपको कोई काम करना पसंद नहीं था अब आपको अपनी जान बचाने के लिए सोचना पड़ रहा है कि उसे क्या काम दे ब्राह्मन को अपनी गलती का हैसास हुआ और वो बोला तुम सही कह रही हो अब मैं कभी आलस नहीं करूँगा लेकिन अब मुझे इस बात का डर है कि आगे क्या काम देंगे उसे यह मोती की पूछ सीधी करके आता ही होगा मुझे बहुत डर लग रहा है हमारी जान पर बनाई है अब तो यह हमें मार डालेगा प्राह्मन की पतनी हसने लगी और बोली डरने की कोई बात नहीं है जिनता मत करो वो कभी भी मोती की पूछ सीधी नहीं कर पाएगा वहाँ जिन लाग कोशिशों के बाद भी मोती की पूछ सीधी नहीं कर पाया और पूछ चोड़ने के बाद भी टेड़ी हो जाती रात भर वो यही करता रहा ब्राम्मन की पत्नी ने कहा अब आप मुझसे वादा करो कि कभी आलस नहीं करोगे और अपना काम खुद करोगे ब्राम्मन ने पत्नी से वादा किया और दोनों चैन से सो गए अगली सुबह ब्राम्मन खेट में जाने के लिए घर से निकला तो देखा जिन्न मोती की पूछी सीधी कर रहा था उसने जिन्न को छेड़ते हुए कहा क्या हुआ अब तक काम पूरा नहीं हुआ क्या जल्दी करो मेरे पास तुम्हारे लिए और भी काम है जिन्न बोला मालिक में जल्दी ही यह काम पूरा कर लूँगा ब्रामन उसकी बात सुनकर हस्ते हस्ते खेड़ पर काम करने चला गया और उसके बाद उसने आलस हमेशा के लिए त्याग दिया दोस्तो इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि आलस सी ही मनुष्य का सबसे बड़ा दुश्मन है अपनी मदद खुद करने से ही कामिया भी मिलती है और आलस करने से जिंदगी में बड़ी मुसीवते आ सकती है दोस्तो वीडियो कैसी लगी आपको कमेंट में जरूर बताए साथ ही वीडियो को लाइक शेयर जरूर करे अगर चैनल पढ़ना है तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर करे धन्यवाद